नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। मैं आज आपके लिए एक और इम्पॉर्टेंट वीडियो लेके आया हूँ जो कि रिलेटेड है physics class plus one से। अब मैंने दो बार क्लास प्लस वन का जो syllabus है वो कवर किया है। फर्स्ट टाइम हमने काफ़ी डिटेल में तकरीबन पार्ट नंबर फोर्टी तक, कितने तक, पार्ट नंबर फोर्टी तक जो है ये थर्टी फाइव तक, थर्टी फाइव टू फोर्टी तक जो है हमने केवल प्लस वन की ही वीडियोस को स्टडी किया था, एकदम डिटेल में Model Test paper भी स्टडी किए थे। उसके बाद हमने तकरीबन सिक्सटी एट तक जो है प्लस टू के पार्ट को स्टडी किया। फिर अगेन हमने फिजिक्स प्लस वन के ऊपर काम शुरू किया। तो आज पार्ट नंबर एट्टी सेवन हमारे पास आ चुका है एंड एटी सेवन पार्ट जो है वो यहाँ पे कवर होता है आपके पास पूरा का पूरा syllabus प्लस वन का। जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे वो हमने आपके साथ स्टडी कर लिए। तो ये पार्ट नंबर एटी सेवन है आपके पास। इसके हम तीन चार Model Test paper या जितने हो सके प्लस वन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को अब मिक्स करके स्टडी करेंगे। तो आप यहाँ पे अपनी नॉलेज चेक कर सकते हैं एंड तकरीबन ट्वेल्व या थर्टीन क्वेश्चन हमारे पास अवेलेबल हैं। तो आपको हमें कमेंट करके बताना है कि टेन आउट ऑफ कितने आपके क्वेश्चन जो हैं सही हुए हैं। तो ओके गाइज, तो कमेंट करके हमें बाद में ज़रूर बताइए कि कितने क्वेश्चन जो हैं आपके सही हुए हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारे पास, the different terms like sound energy, wind energy, light energy are the form of energy, then the dimensional formula of sound energy is. तो यहाँ पे आपको एनर्जी के डायमेंशनल फार्मूले बताने हैं। तो एनर्जी आपके पास क्या होती है? एनर्जी आपके पास होती है वर्क डन। वर्क डन और वर्क डन आपके पास क्या होता है? Force into displacement. तो यहाँ पे आपके पास जो फोर्स है एंड जो डिस्प्लेसमेंट है, अगर आप उनके यूनिट्स निकालोगे तो आपके पास डायमेंशनल फार्मूला कौन सा बनेगा? तो इसका राइट आंसर क्या है आपके पास? Option number B. Next है हमारे पास, a person start his journey from his home at nine A M to his office and came back to his home at 5 p.m. His office is 20 kilometer for his home and then the displacement of his motion. तो यहाँ पे आपके पास इसकी डिस्प्लेसमेंट पूछी गई है, 20 किलोमीटर होगी, ज़ीरो डिफाइन नहीं कर सकते या नन ऑफ these. तो अगर आप देखोगे तो हमारे पास जो डिस्प्लेसमेंट है वो डिपेंड करती है इनिशियल एंड फाइनल पोजीशन के ऊपर। तो पर्सन ने कहाँ से शुरू किया था चलना? घर से, एंड शाम को वो दोबारा से अपने घर वापस आ गया। तो डिस्प्लेसमेंट कितनी होगी? यहाँ पर आप होम मान लीजिए, यहाँ पे ऑफिस मान लीजिए। वो ऑफिस तक गया, शाम को दोबारा से होम में आ गया, तो डिस्प्लेसमेंट कितनी होगी? Zero. So B is the right answer.
नेक्स्ट है हमारे पास Ram jump from his school bus while it is in running stage, then Ram falls in. Ram ने जो है अपने स्कूल बस से जंप किया जब जो है बस चली हुई थी एंड रनिंग स्टेज में, देन राम फॉल्स। तो राम जो है कौन सी साइड को गिरेगा? अब क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से देखिए। Ram jumps from his school bus while it is running stage, bus जो है रनिंग स्टेज में थी। तो आपको पता है अगर कोई चीज़ रनिंग स्टेज में है तो हमारी बॉडी उसके साथ रनिंग स्टेज में होगी। तो it mean अगर हम जंप करेंगे तो हमें वो आगे की तरफ ही पुश करेगी। तो यहाँ पे राइट आंसर कौन सा होगा आपके पास? Forward direction. नेक्स्ट है हमारे पास coolie carry 5 K G load on his head and covered 500 metre distance in straight horizontal plane. The work done by the coolie. तो वर्क डन आप कैसे निकालते हो? Force into displacement cos of theta. और कुली ने कितना वर्क किया? उसने लोड को अपने सर के ऊपर उठाया, यानी कॉस 90, एंगल तो 90 का बनेगा। तो जब कॉस 90 हम लिखोगे तो हमारे पास कितना बनेगा ये? कॉस 90 आपके पास कितना होता है? ये आपके पास अपोजिट होता है साइन 90 के, यानी आपको पता होगा साइन 0 आपके पास यहाँ पे 0 होगा, तो कॉस 0 कितना होगा आपके पास 1 आ जाएगा। तो साइन 90 कितना होता है आपके पास 0 होता है। तो ये टर्म कितनी बन जाएगी आपके पास? जब कॉस 0 हो जाएगा तो एफ एस कॉस थीटा यानी कॉस 90, तो ये आपके पास 0 यहाँ पे बन जाएगा। फोर्स कितनी होती है आपके पास? फोर्स होती है मास इंटू ग्रेविटी। अगर आप फोर्स की बात करो तो कि आप फोर्स को इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं एम जी के रूप में। नेक्स्ट है हमारे पास kinetic energy in rotational motion is half I omega square and translation motion half M V square. Here I is the momentum of inertia, W is angular velocity, M is the mass of the body and V is the linear velocity. The ratio of mass in translation motion is play by with quantity, which quantity in rotation motion. तो कौन सी कोटे जो आपके पास क्वांटिटी है जो यहाँ पे अपना रोल प्ले करती है, तो इसका आंसर क्या होगा हमारे पास? Motion of inertia. Next है हमारे पास an astronaut weighing 60 K G go to the space in a spacecraft, then what will to the weight of astronaut. तो जो आपके पास स्पेसक्राफ्ट है जब वो स्पेस में होगा तो उसका वेट कितना होगा? तो आपको पता होगा जब ग्रेविटी ही वहाँ पे नहीं है, क्योंकि वेट कितना होता है आपके पास, जितना मास है उतनी ग्रेविटी है। ग्रेविटी तो वहाँ पे ज़ीरो हो जाएगी, तो मास भी ऑब्वियसली ज़ीरो हो जाएगा एंड वेट भी वो आपके पास ज़ीरो हो जाएगा। So it will become weightless, so zero.
नेक्स्ट है हमारे पास डिग्री ऑफ फ्रीडम। तो ये तो मैंने काफ़ी डिटेल में आपको क्वेश्चन करवाया था, अगर आपको याद हो तो थ्री के माइनस एन करके हमने आपको ये एक फार्मूला बताया था डिग्री ऑफ फ्रीडम का, काफ़ी इंपॉर्टेंट फार्मूला था। एंड एक और फार्मूला आपको करवाया था, अगर आपको याद हो, C P upon C B करके, that is also gamma is equal to. तो काफ़ी इंपॉर्टेंट फार्मूला था, अगर आपने नहीं देखा है तो आप प्रीवियस वीडियो ज़रूर देखिए, वहाँ से आपके ये आंसर क्लियर हो जाएंगे। तो मोनो के लिए कितनी वैल्यू आती थी हमारे पास, थ्री, डाई के लिए फाइव, ट्राई के लिए seven. So which one is the right answer? तो यहाँ पे हमारे पास सही बन रहा है सी ऑप्शन, वन का बी, टू का ए एंड थ्री का सी। नेक्स्ट हमारे पास energy is carried out by which of the following waves. तो एनर्जी जो है कौन सी वेव जो है अपने साथ कैरी नहीं करती है, प्रोग्रेसिव, स्टेशनरी, ट्रांसवर्सल या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। तो कौन सी वेव जो है हमारे साथ या अपने साथ जो है एनर्जी कैरी नहीं करती, वो होती है आपके पास स्टेशनरी वेव्स। आपके पास यहाँ पे पैसेज है, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके या वीडियो को रोक के इसको देख सकते हैं। मैं डायरेक्टली आपको बताता हूँ इसमें क्या हो रहा है। आपके पास टू बॉडीज़ है जिनके पास जो है, या चलिए इस पैसेज को ही पढ़ लेते हैं। In all type of collision, या किसी भी तरह का आपके पास कोई दो ऑब्जेक्ट है जो कि आपस में एक दूसरे के साथ स्ट्राइक करेंगे, the linear momentum is conserve but in elastic collision kinetic energy is not conserve. जब आपके पास एक कोई भी कोलिजन होता है तो आपके पास जो इन इलास्टिक कोलिजन होगा उसमें काइनेटिक एनर्जी कंजर्व नहीं रहती, लीनियर मोमेंटम कंजर्व रहता है। और if the collision body stick stick together and move with the same velocity it is called perfectly elastic collision. And अगर कोई बॉडी जो है वो एक दूसरे के साथ चिपक जाए, जब वो एक दूसरे के साथ स्ट्राइक करती है तो उसे आप कहते हैं perfectly elastic collision. Two body of equal masses interchanging their velocity after elastic collision. And जब भी आपके पास इलास्टिक कोलिजन होता है तो दो बॉडीज आप में आपस में वेलोसिटी को एक्सचेंज कर लेती हैं, यानी अगर एक बॉडी का v है जब वो दूसरी के साथ स्ट्राइक करेगी तो इसका v हो जाएगा, इसका ज़ीरो हो जाएगी। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, a particle of mass moving with velocity v making elastic collision with another particle of same mass at rest, the velocity of the same particle. तो अगेन जो मैंने आपको क्वेश्चन बताया कि अगर एक के साथ इसकी v है और ये मोशन में है बट ये जो रेस्ट के ऊपर है वो इसके साथ जब स्ट्राइक करेगी तो ये v हो जाएगी एंड ये ज़ीरो हो जाएगी। So A is the right answer. Next है हमारे पास In elastic collision. तो जब आपके पास कोई भी इन इलास्टिक कोलिजन होगा तो उसकी आपके पास कौन सी वैल्यू जो है कंजर्व्ड रहेगी, कौन सी नहीं। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो आप देखोगे जो आपके पास इन इलास्टिक कोलिजन होता है उसमें काइनेटिक एनर्जी जो है कंजर्व्ड नहीं रहती है आपके पास। तो यहाँ पे एंड लीनियर मोमेंटम जो है आपके पास कंजर्व्ड रहता है। तो यहाँ पे कौन सा जो है आपके पास राइट आंसर होगा? तो in elastic collision linear momentum conserved, तो where is the okay option number D अगर आप देखोगे तो मोमेंटम, बट इन्होंने केवल सिंपल वे में लिखा है। फर्स्ट ऑप्शन के ऊपर चलोगे तो momentum is conserved, is not conserve, तो ये तो गलत है आपके पास। काइनेटिक एनर्जी इज कंजर्व्ड, ये भी गलत है क्योंकि काइनेटिक एनर्जी कंजर्व नहीं रहती, दोनों तो कंजर्व नहीं होते। मोमेंटम जो है कंजर्व्ड है आपके पास, बट काइनेटिक एनर्जी जो है कंजर्व्ड नहीं है during inelastic collision. D is the right answer. Next है आपके पास work is positive if applied forces and displacement are in the same direction, it will negative if force and displacement are opposite direction. तो आपको यहाँ पे बताना है वो body is raised to height h from earth, what is sign of work done by applied force. तो एक ऑब्जेक्ट है जो कि हाइट के ऊपर रेज्ड हुआ है, एच हाइट के ऊपर अर्थ से, तो उसमें जो आपके पास वर्क डन होगा वो पॉजिटिव होगा नेगेटिव होगा। वर्क डन क्या था आपके पास, फोर्स थी, डिस्प्लेसमेंट थी, और ये पॉजिटिव कब होगा आपके पास, जब दोनों के दोनों सेम डायरेक्शन में लगेंगे, यानी फोर्स भी सेम डायरेक्शन में, डिस्प्लेसमेंट भी सेम डायरेक्शन में। तो यानी आप देखो कि अप्लाइड फोर्स के अकॉर्डिंग पूछा गया है, तो अकॉर्डिंग टू अप्लाइड फोर्स आपने जिस तरफ फोर्स लगाई थी उसी तरफ बॉडी डिस्प्लेस हुई है, it mean positive. And next हमारे पास body is raised to height h from earth, what is the sign of work done by gravitational force. अब यहाँ पे अपोजिट केस है, अकॉर्डिंग टू ग्रेविटेशन आपने फोर्स लगाई, ऑब्जेक्ट कहाँ जा रहा है उसी डायरेक्शन को, बट ग्रेविटेशन तो अपोजिट साइड लगती है, तो ये नेगेटिव शो करेगी, सो नेगेटिव। सो गाइज यहीं पे इस Model Test paper को एंड करते हैं। I hope आपके सभी के सभी क्वेश्चन सही हुए होंगे, क्योंकि सभी के सभी काफ़ी इजी क्वेश्चन थे एंड काफ़ी इंपॉर्टेंट थे, तो ये तभी सही होंगे अगर आपके बेसिक्स क्लियर हैं। सो I hope कि आपके सभी क्वेश्चन सही हुए हैं एंड आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.